कि नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखर्णावियों पैथी क्लिनिक में एक बार फिर आपका स्वागत है की साथियों कि आज हम बात करेंगे बहुत कॉमन दिकत सानेुसाइटिस के बारे में साइडीस आज कल की बहुत कॉमन दिकत है आम तोर पे बच्चों से यह शुरू होती है और बड़ों तक हो रही है तमाम मरीज रोज क्लिनिक पर आते हैं तो हमने सुचा कि यह बड़ी कॉमन दिखात है इसका वीडियो अपने यूटूब चैनल पर होना चाहिए इसकी कारगर दवाएं यूटूब चैनल पर होनी चाहिए ताकि आप एट लिस्ट जान सके कि हमयोपैथी में वास्तव में साइनुसाइटिस को ठीक करने की दवा है और आपको यहां सर्जिकल प्रोसेस से बचा पाने में समर्थ है चलते हैं साथियों सबसे पहले जाल लेते हैं साइनुसाइटिस होती क्या है साइनुसाइटिस साथियों आपके साइनस जो मेंब्रेन होती है कैविटीज होती है उनके इंफ्लमेशन को कहते है है क्या कि अपना जो याई स्कल होता है यहाँ पे कैविटीज होती है जितमे एर भरी होती है frontal sinus होता है, maxillary होता है, itamide होता है, pera maxillary होता है या sinus होते है इनमें एर भरी होती है जब आपके infection हो जाता है कोई तो इसमें air की जखाँ पर mucus हा जाती है और वहाँ mucous जो है, वहाँ उन sinuses को block कर देती है, वहाँ से movement जो हो रहाता है, physiological उसको रोग देती है उसी उस condition में जो आपके sinus की membrane होती है, उनमें सूजन आ जाती है तो जब आपको membrane में सूजन आ जाती है इन bacterial growth के कारण, mucus के कारण, तो फिर आप sinusitis के शिकार हो जाते है Sinusitis एक ठीक होने वाली बिमारी है, आज हम आपको इसको बताएंगे ठीक करने की 10 कारगर होमियो पर ठीक दवाएं सबसे पहले जान लेते हैं साथियों, इसके symptoms क्या होते है साथियों, sinusitis के चार important symptoms होते हैं, जिनसे आप guess कर लेंगे, आपको sinusitis है की नहीं सबसे पहला symptom होता है, कि आपकी नागबंद हो जाती है, यानि nasal obstruction हो जाता है दूसरा symptom होता है, आपके loss of smell हो जाती है, आपके जो सुमने की शक्ती है, वहां खतम हो जाती है तीसा symptom होता है, कि आपके nose पे pain होने लगता है, यहाँ पे पेन आपको भारी पन महसूस होता है यहाँ गर symptom है, तो यहाँ एक sinusitis का symptom है चौथा सिंटम होता है सातियों जब आपके ठिक म्यूकस नाग से निकल रहा होता है और वहां की नाग को ब्लॉक रखता है तो अगर यहां पर चार सिंटम है तो आप एक अंदाजार लगा सकते हैं आपको चार स सातियों साइनिस के कारण की बात है SDK चार सिंटम कोजब को भी बता देगा और आपके निसल पॉरिप को भी इंडिकेट कर देगा जहां तक साथियों साइनस के कारण की बात है sinusitis के करण की बात है तो यहाँ आपका environmental factor होता है जो सबसे important role play करता है उसके अलावा DNS होता है जिसके डेवेटेड यानि नाग की हड़ी टेड़ी होती है उसके sinus हो जाता है उसके अलावा जिसके nasal polyp होता है यानि कि यहाँ पर growth होती है nasal septum के बीच में उसको भी sinusitis हो जाता है sinusitis में चीके आती है और आपको खास दोर से सुबा और शाम जरूर आती है और आप जिस करवट लेटते हैं उधर नाग पर में हो जाती है या सब sinusitis को indicate करते हैं और DNS या nasal polyp या फिर कोई metabolic disorder या respiratory disorder इसके causes होते हैं अब साथियों हम आपको बताएंगे होमियोपैथी में 15 कारगर दवाएं जो आपके sinus जो की बड़ी common बिमारी आपके बच्चे को operation से बचा लेगी और आपको या आपके बच्चे को परिवार में जिसको भी उसका sinus को ठीक करके एक normal समाने जीवन दे देगी दवा बताने से पहले साथियों हम आपको बता दें यहाँ दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं कोई भी दवा बिना किसी कुसल चिकर सकते पूछे मत लीजेगा क्योंकि आपके symptom इस बताएवे symptom से भीन भी हो सकते हैं और यहाँ दवाएं आपको नुकसान भी कर सकती हैं चलते हैं साथियों बताते हैं आपको होमियोपैथी में साइनुसाइटिस को ठीक करने की पंदाकारगर होमियोपैथिक दवाएं साथियों सबसे इंपॉर्टेंट दवा जो होमियोपैथी में sinusitis को ठीक करने की नंबर एक दवा है वहा है silesia आप silesia मैंने अपने clinical experience में देखा है silesia 200 पावर की तीन खुराग 55 मिनिट के फासले पर अगर आप weekly देते हैं उस इस्तिती में जब आपकी नाक पुरी तरह बंद रहती हो आपको sinus रहता हो आपको सर्दी बहुत लगती हो तो आपको यहाँ sinusitis से silesia निकालने में समर्थ है इसकी weekly आप तीन खुराग लेते रहें आप देखेंगे कि आपकी नाक भी खुलने लगी आपकी चीके भी कम हो गई आपको सर्दी लगना भी कम हो गया और आप ठीक होने लगे एक इस्तिती आती है साथियों जो जादत लोगों के साथ होती हुई कि सर्दी में sinus की तकलीब बढ़ गई तो अगर आपको cold से cold होने से cold weather में sinus की तकलीब बढ़ रही है तो उस condition को ठीक करने की बहुत अच्छी दवा काली आयोड है आप काली आयोड 6X की चाट टेबलेट दिन में दो बार उस इस्तिती में ले सकते हैं कि जब आपके सर्दियों में या सर्दी होने पे दोनों ही इस्तिती में आपके sinus की तकलीब बढ़ रही हो तो काली आयोड 6X पावर जो है यह आपको इस तकलीब से निकाल के आपके sinusitis को ठीक करने में बहुत हल्प करें एक इस्तिती आती है साथियों sinusitis में कि आपकी नाक पुरी तरह क्लॉग्ड हो गई और जब नाक क्लॉग्ड हो गई तो आपके headache होने लगा खासतोर से frontal headache होता है यह जो frontal headache होता है यह sinusitis का characteristic होता है क्योंकि frontal sinus सबसे ज़्यादा prominent होता है उस स्थिती को ठीक करने की उस सदर्द को खतम करने की गालकर दबा है बेलेडोना आप बेलेडोना 200 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार लेते रहें आप देखेंगे कि आपका pain काफी कम हो जाएगा जो कि sinusitis के कारण आपको और clock नोज यानि नागबंध होने के कारण आपको हो रहा है एक condition आती है साथियों sinusitis में कि आपका बिल्कुल smell चली गई हो आपकी सुमने की चमता कदम हो गई हो अगर यहाँ condition आप में है तो होमियोपेथी में इस condition को ठीक करने की बहुत कारगर दवा loss of smell को ठीक करने की बहुत कारगर दवा है लेमना माइनर आप लेमना माइनर का मदा टिंचर 20 मून सुबा शाम आदे का पानी में दो टाइम ले ले आप देखेंगे की जो आपकी smell करने की सुमने की चमता है वो वापस आ गई आपका smelling power वापस आ गया और आप बिल्कुल ठीक हो गए एक कॉमन कंडिशन जो साथियों आती है वहाँ होती कि आपके म्यूकस हो रहा है म्यूकस वापस आपके थ्रोट में चला जा रहा है आपको खटा-खटा करवा-खडवा आजीव सबत-बूदा लग रहा है वो इस्थिती अगर साइनुसाइटिस में है जो की होती है और साइनुसाइटिस की सबसे फेक्टिक दवाओं में से एक काली बाइक्रोम है अगर आपको साइनुसाइटिस है तो आप सालिसिया के साथ काली बाइक्रोम 30 दो दो पून दिन में तीन बार डेली ले ले आप देखेंगे कि आपको बहुत आराम मिला sinusitis में और आप कहींगे हफते भर में सावों को अराम होने लगा तो काली बाई क्रोमेटियम sinusitis की बहुत अच्छी दवा है उस सिती में कि जब आपका बल्गम जो है जो आपका म्यूकस है वापस आपके थ्रोट में जा रहा हो फिर साथी हो एक कंडिशन आती है जब आपके हरे रंग का बल्गम निकल ला हो कोई जलन ना कर रहा हो कोई तकलीब ना दे रहा हो लेकिन बल्गम यानि नोजी निकल ला ही हो वाइस सिती अगर आप में होती है sinusitis में तो उसको ठीक करने की होमियोपैटि में और sinus को ठीक करने की होमियोपैटि में उस सिम्टम पे बहुत अची दवा है पल्सेटिला नाइगरा पल्सेटिला थर्टी पावर में दो-दो-बून दिन में तीन बार ले सकते हैं आप जब आपको प्यास बहुत कम लगती हो आपके हरे रंग का इस पूटम म्यूकस आ रहा हो नोज से नोजी आ रही हो ग्रीन कलर की आपको प्यास न लगती हो और वहाँ जो आ रहा हो नोजी वो जलन ना कर रही हो पुरी तरह से प्लीन ब्लैंड हो तो आपकी दवा पल्सेटिला है अथर्टी पावर में दो दो बूर दिन में तीन बाल लेकर लाप राप कर सकते हैं एक स्थिती साथियों साइनुसाइटिस में आता है कि नाग पुरी तरह बंद हो गई लेकिन नाग में रूखापन सूखापन बहुत है ड्राइनेस बहुत है तो अगर यहाँ एस्थिती आपके साइनुसाइटिस की कंडिशन में हो कि आपका साइनस भी इंफ्लेम्ड है यहाँ सब ब्लॉकेज भी है साथ में आप कि बहुत ड्राइनेस है निसल में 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 अगर यहाँ इस्थिती है तो इसको ठीक करने के हुम्यों पैटी में बहुत काड़ दर्दवा सेंब्यूकस नाइग्रा है आप सेंब्यूकस नाइग्रा थार्टी पावर में दो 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 उन दिन में तीन बाल ले ले आप देखेंगे कि आपका जो है वहाँ जो ड्राइनस में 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 की वहाँ खतम हो गई और आपको साइनस में भी रहात मिल गई फिर साथियों कंडिशन आती है कि आपके राइट साइड हेडेक हो रहा हो अगर आपको राइट साइड डर्द हो रहा है साती ओं तो इसके लिए हमियोप्यती में भॉत कारगर दबा है ईडिटोना आप जो रिजए कि आपको इससें बाल ले ले है अभर फेज़़ थासरे कि जा N Пр Tapi के left-sided headache हो तो आपको salisya आपके rescue के लिए आएगी 縃 इसपाइजीली आपके rescue के लिए आएगी और आपको ठीक कर देगी फिर ये condition आती है साथियों कि आपको sinusitis हो और आपके पूरे चेरे पे दर्द हो रहा हूँ और पूरे face पे दर्द हो रहा हूँ यहाँ कंडिशन अगर आपके है तो इसको ठीक करने के होमियोपेटी में बहुत कारगर दबा, इस्पाइजीलिया है आप इस्पाइजीलिया 30-20 दिन में 3 बार ले लें आप देखेंगे कि आपके पुरे फेस में जो पेन हो रहा है due to sinusitis वहाँ पुरी तरह ठीक हो गया और आप अपने में रहात महसूस करने लगे एक कंडिशन साथियों आती है कि आपको allergies हों और आप किसी भी धूल में जाते हों ठंडा तो आपके sinusitis पर जाता हो अगर यहाँ कंडिशन आप में है तो इसको भी हुन्योपेटी में ठीक करने की बहुत कारगर दबा है उस allergies को भी ठीक करेगी और आपके sinusitis को भी ठीक करेगी और दबा का नाम है sinapis nigra आप sinapis 30 पावर में 2 जो बून दिन में 3 पार ले लें आप देखेंगे कि आपकी allergies भी खतम हो गए जिससे कि आपको चीके नजला चरा सा वहां निकले और चीके नजला आने लगा वहां इस्तिती खतम हो जाएगी और आप अपने को बेहतर मैसूस करेंगे और आपका sinus भी ठीक होने लगेगा sinapis लेने के बाद एक बड़ी अजीबो गरीब साथियो sinusitis में कभी कभी बनती है कि मरीश के राद भर नाग बन रहती है और दिन भर नाग बहती है अगर यहाँ condition किसी में sinusitis में कि राद भर नाग बन रह जाती है और दिन भर नाग बहती हो तो उस condition को ठीक करने की होमियो फैती में बहुत कारगर दवा नक्स वोमिका है हम लोग सब नक्स वोमिका को पेट के लिए जानते हैं मानते हैं और आप लोगोंने ली भी होगी लेकिन यहां sinus की सबसे अच्छी दवा है सपोस करिए condition आ रही है डायर condition है जिसमें आदमें चीके पे चीके आ रही है नाक से पानी पे पानी बहरा है उसके ये दर्द ये दर्द चीक बोंस पे दर्द है और वहां कौन सी एक दवा है जो उसको ठीक कर देगी हमने अपने clinical experience में देखा है कि नक्स ओमिका वो दवा है जो उसको ठीक कर देगी आप एक हाजार पावन में नक्स ओमिका की एक खुराग दे दीजे आप देखेंगे पांच मिनिट के अंदर मरीज जो है हमाई क्लिनिक से तो हस्ता खेलता खुस होता जाता है आप भी एदवाले के बहुत अच्छा महसूस करेंगे और आपका यह जो peculiar symptom है कि राद भर नाग बन रहती है और दिन भर नाग बहती है यहाँ दोनों symptom ठीक होके आपको sinusitis को ठीक होने में help मिलेगी फिर साथ ही में condition आती है sinusitis में कि आपकी नाग पूरी तरह बंद हो गई कोछ भी उसमें से नहीं निकल ला है अगर यह इस्तिती आपके sinusitis की condition में हो तो उस्तिती से निपटने के लिए ठीक करने के लिए और sinusitis को ठीक करने की सबसे अची दबा इस्टिक्टा है आप इस्टिक्टा फल्मोनेरिया 30 पावर में 2 दो बून 3 में 3 बार ले लें आप देखेंगी कि आपका सारा नजला बह गया वो जो अंदर बिलकुल टाइट था वो पूरी तरह खतम हो गया और आपका नजला पूरी तरह बह गया तो उस इस्टिती में आपकी बहुत अची दबा इस्टिक्टा है फिर एक कंडिशन आती है सातियों sinusitis में की छीके बहुत आती है स्नीजीं बहुत होती है तो अगर आपको छीके बहुत आ रही है sinusitis में तो चीके तुरंत रोखने की होमियोपेथी में बहुत कारगर दबा है दो दबाएं हैं बलकि पहली दबा है सबैडिला और दूसी दबा है अमोनियम काद सबैडिला 32-22 दिन में 3 बार ले ले कि अगर आपको हर वक्त चीके आ रही है और अमोनियम काद 32-22 दिन में 3 बार उस कंडिशन मिले सकते हैं जब आपको चीक के साथ नाक से खून भी आने लगा इपी टैक्सिस होने लगी नोस से ब्लीडिंग होने लगी वहाँ कंडिशन अगर sinusitis में है तो दबाएं मोनियम कारग है और अगर ना भी हो रही हो तो भी आप सबैडिला और अमोनियम कारग कर्मिनेशन लेकि अपनी चीकों को sinusitis में तुरण रोख सकते हैं एक कंडिशन साथी आती है sinusitis में कि जो नाक से पानी बहरा है वहाँ बहुत जलन कर रहा है जो नेसल डिस्चार्ज हो रहा है में उका सारी वहाँ बहुत जलन कर रही है और जैसे ही मरीज खुली हवा में जाता है उसकी तकलीफ और बढ़ जाती है तो अगर यहाँ सिम्टम किसी में है और उसको sinusitis है तो होमियोपैथी में उस कंडिशन को ठीक करने की बहुत कारगरदवा आर्सनिक एल्बम है आप आर्सनिक एल्बम 30 पावर में 2-2 बून दिन में तीन बार उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपको बाहर ताजी हवा में जाने में तकलीफे बढ़ती हो रात के 12 बजे के बार तकलीफे बढ़ती हो और जो आपके नाग से पानी निकलता हो वहाँ बहुत जलन करता हो फिर एक साथियों कंडिशन आती है कि पानी ऐसी नाग बह रही है साइनुसाइटिस और पानी ऐसी नाग बह रही है अगर यहाँ कंडिशन आप में sinusitis की सिती में हो तो उसको ठीक करने की होमियोपैती में बहुत अच्छी तबा काली आयोडेटम है आप काली आयोडेटम 30-2-2-1 दिन में 3 बाल ले लें आपकी जो पानी ऐसी नाक sinusitis में बह रही है वहाँ ठीक हो जाएगी और आपको यापके बच्चों को खास वर से बच्चों में आजकर बहुत sinusitis हो रही है उनको रहत मिल जाएगी उनको आराम मिल जाएगा और sinusitis भी उनका ठीक होने लगेगा एक कंडिशन साथियों आती है sinusitis में कि हर समय हलका हलका सर में दर्द बना रहता है हम आपको एक्स्पेशन से इसलिए बता रहे हैं कि बात आप जल्दी समझ जाएं क्योंकि हम लोगा तो यह रोज का काम है लेकिन आप शायदि यह रोज का काम आपका ना हो यह सुनना यह समझना यह करना तो जो हलका हलका सड्डल सा हेडेक आप में पढ़ता है उसे सिती को भी ठीक करने के हमेपैथी में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है जल्सीमियम आप जल्सीमियम थाटी दो दो बून दिर में तीन बार लेके अपने को ठीक कर सकते हैं एक कंडिशन आती है साथियों कि आपके साइनोसाइटिस हो और बहुत बदबूदार नोजी आपके अपके निकल लह उए हो बहुत बदबूदार मैुःक fascinated को साशहोगे है साथियों तो होमियज़ियोटी में उस Planet बार दी कोठीन के बहुत अच्छी दबा HIS जैसा कि अभी हम causes में भी कर रहे थे, बहुत बड़ा cause sinusitis का nasal polyp होता है, यहां पर नाक में अंदर outgrowth होती है, in growth होती है, तो अगर वहाँ condition आप में हो, तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत अच्छी दबा, जहां nasal polyp हो और आपको sinusitis हो, तो polypust को भी खतम करने की और intent sinusitis को ठी करने की बहुत अच्छी दबा, ट्यूक्रियम मेरम वेरम है, आप ट्यूक्रियम मेरम वेरम जिसको कि हम लोग shortly TMV कहते हैं, 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं, जब आपके नाक में nasal growth हो, और आप जिस करवट लेटते हो, उधर की नाक पंद हो जाती यह साथियों कोई दबाएं थी, आपके sinusitis की बिमारी को ठीक करने की, आपके बच्चों को आराम देने की, खास वर से बच्चों में आज कल यह बहुत हो रहा है, यह सब दबाएं बहुत कारगर हैं, लेकिन मैं आपसे कहूंगा, कि बिना कुसल जी की सक्से पूछिया दब दबाएं ना लें, यहीं सिम्टम और दबाएं हर व्यक्ति के लिए भिन होती है, अगर आपके मन में कोई सवाल उठ रहा हो, तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपनी कोरी रेस कर सकते हैं, या फिर हमारे वाट्सैप नंबर 94-5-7-86-300C पर वाट्सैप कर सकते हैं, आप आपको संतोज जनक जवाब देने का प्रयास किया जाएगा, आपका साथियों हमेशा की तरह मैं कहूंगा, कि अगर यहाँ आपको प्रयास हमारा पसंद आया हो, तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने चैनल को सब्स्राइब करिएगा, अपने चैनल को शेयर तो अगर आपको कोई भी कमेंट हो, तो आप कमेंट पोर्शन में लिखके अपनी बात भी हमारे सामने रखिएगा, आपका हमारे साथ रहने के लिए, साथ देने के लिए, बात को सुनने के लिए और इस वीडियो को बढ़ाने के लिए आगे, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत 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 आदूार झाल झाल